नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Nokia G21 है या कोई और मॉडल है नोकिया का, तो यहाँ पे आप app pinning की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। app pinning क्या होता है, किस लिए इसको सेट करते हैं, तो फुल वीडियो आप ये बताने वाली हूँ आपको। तो जैसे कि कोई भी एप्लीकेशन अगर आप यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ोन में और आप उसको पिन करके किसी और को फ़ोन देना चाहते हैं चलाने के लिए, कोई मांगता है आपसे फ़ोन कि भाई फ़ोन दिखा दे थोड़ी देर के लिए, चाहे वो गैलरी देखना चाहता है या कुछ भी, तो आप उस पर पिन करके दे सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको दिखा देती हूँ, जैसे मेरा क्रोम है, क्रोम पे मैं पिन करना चाहती हूँ, तो इसके लिए पहले मेरे को सेटिंग करनी होगी। सेटिंग पे जाएंगे, सेटिंग पे जाने के बाद से स्क्रॉल करके सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे, एडवांस पे क्लिक करके आप स्क्रॉल करेंगे, app pinning का ऑप्शन है, app pinning पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे, ओके कर देंगे। ये वाला ऑप्शन भी ऑन रखेंगे ताकि आपसे पैटर्न लॉक पूछे बाद में अनलॉक करने पे। इसके बाद ये ऑन हो गया और बैक कर देंगे। अब यहाँ पे कोई भी एक एप्लीकेशन जिस पे आप लॉक करके देना चाहते हैं तो आप इसको ओपन कर लेंगे, बीच वाला बटन दबा देंगे ताकि ये टास्क बार में इस टाइप से खुल के दिखे। अब इस पे हम लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो ये लोगो बना हुआ है ना, यूट्यूब का लोगो है, किसी का भी एप्लीकेशन का लोगो है, इस पे आप क्लिक करके रखेंगे, ऐसे क्लिक करेंगे एक बार तो पिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, पिन पे क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे, तो ये आपका पिन हो चुका है। अब आप यहाँ पे बैक वगैरह नहीं जा सकते, बस इसी एप्लीकेशन में जो भी आपको छेड़खानी करना है, सर्च करना है, वो आप कर सकते हैं। लेकिन कहीं आप सोचो कि मैं बैक चला जाऊं और फ़ोन में ताका झांकी कर सकूं, तो ऐसा नहीं हो सकता। इसे app pinning बोलते हैं। अब इसको रिमूव कैसे करना है, तो रिमूव करने के लिए आप यहाँ पे बैक बटन और टास्क बटन दोनों को एक साथ दबाना है, ऐसे टच करना है एक साथ, तो आपकी मेन होम स्क्रीन आ जाएगी फ़ोन की, जिसे आप यहाँ पे अपना पैटर्न लॉक लगाएंगे। देख सकते हैं कि कितनी हाई सिक्योरिटी है कि पैटर्न लॉक पूछ रहा है। तो अब लगाने के बाद आप चाहे आप कोई सा भी बटन दबाएं, ये सारे बटन वर्क करेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे app pinning को रिमूव कर लीजिएगा और सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।